सावन के महीने में ज़रूर करें ये उपाय। महादेव की कृपा पाने के लिए जानें क्या करें और क्या नहीं। हिंदू धर्म में सावन महीने का विशेष महत्व है और सावन का महीना देवों के देव महादेव को अति प्रिय है और उन्हीं को समर्पित है। सावन के महीने में भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा का विधान है। सावन के महीने का हिंदू धर्म में विशेष महत्व है और हिंदू कैलेंडर के हिसाब से ये पांचवा महीना होता है। इस महीने में भगवान शिव की पूजा की जाती है। कुंवारी लड़कियां योग्य वर की प्राप्ति के लिए सावन सोमवार के व्रत रखती हैं और इस साल सावन का महीना 14 जुलाई 2022 से शुरू होगा और 12 अगस्त तक रहेगा। सावन के महीने में कुछ खास उपाय करने से भगवान शिव प्रसन्न होते हैं। तो चलिए जानते हैं इन विशेष उपायों के बारे में। तो लेकिन उससे पहले जान लेते हैं सावन के महीने में सोमवार की तिथियां। तो 18 जुलाई को सावन का पहला सोमवार का व्रत रखा जाएगा। 25 जुलाई को सावन का दूसरा सोमवार का व्रत होगा और 1 अगस्त को सावन का तीसरा सोमवार का व्रत रखा जाएगा। 8 अगस्त सावन का चौथा सोमवार का व्रत होगा। सावन के महीने में कौन से काम हैं जो कि करने चाहिए? तो इस महीने में भगवान शिव को पंचामृत चढ़ाकर रुद्राभिषेक करने से मन और शरीर को शांति मिलती है। सावन के महीने में व्रत रखना काफ़ी शुभ माना जाता है। व्रत रखना सेहत के लिए भी काफ़ी फायदेमंद माना जाता है। इस महीने में महामृत्युंजय मंत्र का जाप करना भी काफ़ी शुभ माना जाता है। सावन के महीने में श्रावण सोमवार व्रत कथा पढ़ना और पवित्र रुद्राक्ष धारण करना भी काफ़ी पवित्र और शुद्ध माना जाता है। जो लोग रुद्राक्ष धारण करने की सोच रहे हैं उनके लिए सावन का महीना सबसे पवित्र और शुभ होगा, तो वो इस महीने में रुद्राक्ष धारण कर सकते हैं। तो चलिए अब जानते हैं कि सावन के महीने में वो कौन से काम हैं जिनको करने से बचना चाहिए। तो सावन में जो लोग व्रत रख रहे हैं उन्हें तामसिक भोजन का सेवन बिल्कुल नहीं करना चाहिए। इस पूरे महीने में उन्हें प्याज लहसुन का सेवन बिल्कुल नहीं करना है। इस महीने में अगर आप व्रत रखने की सोच रहे हैं तो व्रत पूरा रखें, आधे अधूरे बिल्कुल ना रखें। इस दौरान मांस और मदिरा का सेवन करने से बचें। तो चलिए अब जानते हैं उन उपायों के बारे में जिनको करने से जीवन की कठिनाइयाँ, जीवन की परेशानियाँ तुरंत ही दूर हो जाएंगी। तो सावन के महीने में पड़ने वाले सोमवार के दिन शिवलिंग पर अनार के जूस से अभिषेक करने से इससे घर में चलने वाली आर्थिक तंगी से छुटकारा मिलेगा। अगर आपके घर में कोई अक्सर बीमार रहता है तो सावन के महीने में रोजाना पानी में काले तिल मिलाकर शिवलिंग का अभिषेक करें। अगर आपके जीवन में दिक्कतें आ रही हैं या फिर बनते हुए काम बिगड़ रहे हैं तो अपनी पत्नी के साथ मिलकर भगवान शिव और माता पार्वती को चावल से बनाई गई खीर को चढ़ाएं। ये जानकारी यहीं तक ही। उम्मीद करती हूँ जानकारी आपके काम आएगी, आप इसका लाभ उठाएंगे। वीडियो अच्छी लगी है तो फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ में शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन बेल को दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि समय समय पर आपके पास हमारी नई नई वीडियोज़ इसी तरीके से पहुंचती रहें। तो चलिए मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय शिव शंकर, जय भोलेनाथ।